Dear students, today we will do worksheet number 2 of unit 9. In this worksheet, we will learn how we can make equivalent fractions from a given friction. For example, 1 by 2 is given, 1 by 2 की equal 2 by 4 or 4 by 8 friction कैसे बनेगा? तो देखें आप 1 by 2 जो है, उसमें अगर numerator में मैं 2 मुल्टिप्लाइ करूँ और denominator में भी 2 क्योंकि fraction की यह property होती है कि अगर आप numerator को जिस number से multiply करें, denominator को भी आप उसी number से ही multiply करेंगे to get equivalent fraction. तो 1, 2s are 2 and 2, 2s are 4. इसी तरह से अगर आपको 1 by 2 को 4 by 8 में convert करना है, तो कैसे करेंगे? 1 को 4 से multiply, क्योंकि 4 by 8 है तो 1 में 4 multiply करेंगे, numerator में तब भी 4 आएगा और denominator में भी आप 4 multiply करेंगे, तो 1, 4s are 4 and 2, 4s are 8. मतलब यहाँ से हम एक property understand कर सकते हैं fractions की, कि fractions में अगर हम numerator को किसी number से multiply कर रहे हैं, तो उसी same number से अगर हम denominator को भी multiply करेंगे, तो we will get equivalent fractions. So, question number 1 of worksheet number 2, हमारा जो first question है, इसमें जो given fraction है, वो है 1 by 2, और बाकी के जित्ते भी fractions हैं, हमें इन में से ये देखना है, कि कौन से fraction equivalent है, तो numerator में 1 है और denominator में 2 है, 1 by 2 में, तो पहला fraction है 2 by 4, तो 2 by 4 के लिए अगर आप इसको check करें, 1 by 2 में, आपको convert 2 by 4 equal है की नहीं है, तो आप कैसे देखेंगे, 1 को 2 से multiply, 1, 2 is a 2, और नीचे denominator को भी आपको 2 से ही multiply करना पड़ेगा, तो 2, 2 is a 4, तो 2 by 4, yes, 2 by 4 is equivalent, फिर इसी तरह से है 5 upon, next है 5 upon 8, मतलब 1 by 2 में, अगर 1 को मैं 5 से multiply करूंगी, तब ही numerator में 5 आएगा, तो नीचे भी 5 से होगा, तो 2, 5 is a 10, upon में 10 आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे upon में क्या है, 8, तो यह equivalent fraction नहीं है, फिर आपका आता है, इसके बाद 6 upon 12, तो 1 upon 2, और हमारा fraction 6 upon 12 बनना चाहिए, तो 1, 6 कब बनेगा, जब 1 में 6 multiply होगा, तो 2 में भी 6 multiply करके देखी थी, तो 2, 6 है 12 आया, तो यह बिल्कुल equivalent fraction है, तो इसको भी हम circle करेंगे, इसके बाद, आपका है next है, 9 upon 10, 9 upon 10 तो 1 by 2, 9 upon 10 के equal है या नहीं है, तो वो कैसे पता चलेगा, 1 में क्या multiply करेंगे, 9, 1 9 जा 9 होता है, तो 2 9 जा क्या आना चाहिए था, यहाँ पर 18, लेकिन यहाँ पर क्या है 10, तो 9 upon 10 equivalent नहीं है, 6 upon 12, जो था वो यह हमारा equivalent था, 9 upon 10 equivalent नहीं है, फिर इसके बाद, जो है आपका last है, 3 upon 6, तो 1 by 2, 3 upon 6 कैसे बनेगा, यह अपका बनेगा, 1 3 जा और 2 3 जा 6, तो यह 3 upon 6 equivalent fraction आ रहा है, तो this is how, यह 3 जो है 1 by 2 के, इस 1 by 2 जो गिवन था, इसके एककोल यह 3 fractions हैं, अब हम करेंगे part B solve, part B में है, given fraction है 2 upon 3, अब इन में से हमें ढूनना है, कि इसके एककोल कौन से fraction है, पहला है 4 upon 6, तो 2 4 कैसे बनेगा, 2 में 2 multiply करके, 2 2s आ 4, तो 3 2s आ 6, 4 upon 6 is equivalent fraction, ओके, after that, 7 upon 13, तो 3 के table में 13 तो आता ही नहीं है, तो यह तो है ही नहीं, इसके बाद 8 upon 12 के लिए हम चेक कर लेते हैं, 8 upon 12, यह वाला number जो है, fractional number, यह equivalent है, 2 upon 3 के की नहीं, तो 2 में आप क्या multiply करोगे की 8 आ जाए, तो 2 4s आ, अब हमने numerator को 4 से किया, तो denominator को भी 4 से, 3 4s आ 12, 2 4s आ 8 और 3 4s आ 12, तो 8 upon 12 जो है हमारा equivalent fraction है, अब हम चेक करेंगे, 10 upon 12 को, इसके बाद हम चेक करेंगे, 10 upon 12 के लिए, तो 10 upon 12 जो है, 2 upon 3 के equal है की नहीं, तो 2 के table में 10 का बात है, 2 5s आ 10, तो 3 5s आ 15, मतब 10 upon 12 equivalent नहीं है, 10 upon 15 यह यहाँ पे है, यह equivalent fraction है, है ना, तो इस तरह से आप इसको rough में cross check करेंगे, और यह rough work भी आप copy, जहां पे आप copy में करेंगे, महीं right side पे एक line दगा के, सामने rough work करना है आपने, so that, जो आपका काम चेक करें, उसको पता चले कि आपको तरीका पता है, फिर इसके बाद, इसके जो 2 remaining parts हैं, यह आप खुद करेंगे, अब आजाते हैं question number 2 पे, tick the equivalent fractions, यह जो 2 given, हर question में 2-2 fraction दिये हैं, यह equivalent हैं या नहीं है, जो equivalent हैं, उन्हीं को आप tick करेंगे, तो जैसे है 2 upon 3, और 8 upon 12, क्या यह equal हैं, तो 2 के table में 8 का बाता है, 4's up है, 2, 4's up है, तो 3 भी किससे multiply होना चाहिए, 4 से ही, 3, 4's up है 12, तो 8 upon 12, तो यह equivalent हैं तो इसी तरह से हमारा, अब हम C part देख लेते हैं, C equivalent है कि नहीं है, तो 5 upon 6 है, और 10 upon 18 है, है ना, तो 5 के table में 10 का बाता है, 2 जा पे, 6 को किससे multiply करेंगे, उपर 2 से multiply किया numerator को, तो denominator को भी 2 से ही करेंगे, 6 जा 12 आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर 18 नहीं है, इसका मतलब यह equivalent नहीं है, इसी तरह से हम E part को चेक कर लेते हैं, 15 upon 16 and 30 upon 36, तो 15, 2 सा 30 होता है, तो 16, 2 सा 32, अगर यहाँ 32 होता, तो यह equivalent है, लेकिन यहाँ पर 36 है, तो यह भी equivalent नहीं है, तो बाकी के 3 parts को भी आप खुद cross check करेंगे, आप इसके बाद आजाते हैं, question number 3 पे, write the next 4 equivalent fractions, 1 upon 3, 2 upon 6, 3 upon 9, देखे, 1 में आपने क्या multiply किया था, 2, 1, 2 सा 2, 3, 2 सा 6, तो 2 upon 6 आगया, अब इसी 1 में अगर आप, next क्या है, यह 3 upon 9, मतलब 1 में क्या multiply हुआ 3, और नीचे भी 3, मतलब ऊपर 1 का table चल रहा है, और नीचे, 3 का table चल रहा है, ठीके, तो अब यह 1, 3 सा, अब 1, 4 सा, यहाँ पे, 1, 1 सा 1, 1, 2 सा 2, 1, 3 सा 3, 1, 4 सा 4, 1, 5 सा 5, 1, 6 सा 6, 1, 7 सा 7, और इजे 3 का table चल रहा है, 3, 3 2 सा 6, 3 3 सा 9, 3 4 सा 12, 3 5 सा 15, 3 6 सा 18, और 3 7 सा 21, तो यह fraction बन गया, 4 upon 12, 5 upon 15, 6 upon 18, 7 upon 21, यह सारे के सारे, equivalent fractions है, इसी तरह से, 2, 2 2 सा 4, 2 3 सा 6, 5 2 सा 10, 5 3 सा 15, 15 and 5 4 सा 20, मतलब आपने, 2 upon 5 को, यह 6 upon 20 कैसे आया, 2 को, 3 से multiply, sorry, यहाँ पर आएगा, 2 4 सा 8, यहाँ पर आएगा, 2 4 सा 8, तो 4 से multiply किया, तो 5 4 सा 20, इसके बाद, यहाँ पर है, यह 8, इसके बाद, 2 5 सा 10, और 5 5 सा 25, फिर 2 6 सा 12, 2 7 सा 14, 5 6 सा 30, and 5 7 सा 35, तो this is how, fractions आपके एक्विविलेंट यहाँ पर आ जाएंगे, अब यह 6 अपॉन 10 है, पहला fraction के है, 6 अपॉन 10 मतलब, numerator में 6 का टेबल चलेगा, और denominator में 10 का टेबल चलेगा, ठीक है, तो 6 2 सा 12, 6 3 सा 18, 6 4 सा, 36 and 42, और 30, 40, 50, 60 and 70, तो यह आपके बन गए, एक्विविलेंट फ्रिक्शन्स, यह ना, प्लास्टी पार्ट, यू विल दू यॉर सेल्फ, इसमें क्या है, numerator में 3 का टेबल चलेगा, और denominator में, आपका 9 का टेबल, आप, देखें, 9, 9 2 सा 18, 9 3 सा 27, 9 4 सा 36, है ना, तो numerator और denominator का आपने, इक्विलेंट फ्रेक्शन जब भी बनाने हो, तो you will recite the tables of numerator, और denominator of first fraction, जो भी आपका, first fraction given है, जैसे यहां 1 by 3 है, यहां 2 by 5 है, 6 upon 10 है, यहां 3 upon 9 है, तो इनके numerator और देनॉमिलेंट के table, आप recite करके, you can frame out equivalent fractions, question number 4, write 3 equivalent fractions for each, तो जैसे हमने यहां पे ले लिया, ए पार्ट, 1 by, 1 by 7, तो 1 by 7 के equivalent हमने, कितने fractions लिखने हैं, 3, यह दूसरा fraction, और इसके एककोल तीसरा fraction, तो उपर किसका table चलेगा, 1 का, 1, 2s are 2, 1, 3s are 3, 1, 4s are 4, और नीचे 7, 2s are 14, 7, 3s are 21, 7, 4s are 28, इसी तरह से 5 upon 8 के equal हमने तीन fraction और लिखने हैं, ठीक है, equivalent, तो उपर 5, 5 को 2 से multiply करेंगे 10, और 8 को भी 2 से multiply करेंगे, 8, 2s are 16, अब 5 को 3 से multiply करेंगे, 5, 3s are 15, and 8, 3s are 24, इसी तरह से 5, 4s are 20, and 8, 4s are, okay, 32, तो this is how, जैसे हमने next है, यहां पर 9 upon 11, मतलब, तीन fraction इसके equivalent हमें लिखने हैं, तो 9, 2s are 18, 9 को 2 से multiply किया, तो 11 को भी 2 से, 11, 2s are 22, इसी तरह से 9, 3s are 27, and 11, 3s are 33, 9, 4s are 36, and 11, 4s are 44, इसी तरह से 10 upon 13, तो 3 equivalent fractions हमें लिखने हैं इसके, तो 10, 2s are 20, and 13, 2s are 26, 10, 3s are 30, and 13, 3s are 39, and 10, 4s are 40, and 13, 4s are 52, So, this is how, remaining two parts, you will solve yourself, and dear students, in this way, you will complete worksheet number 2 of unit 9 in your math sphere note, पुक